अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको OPPO F9 के कुछ फ़ीचर्स के बारे में बताऊंगा। एंड्रॉयड 10 के वर्जन अपडेट होने के बाद जो फ़ीचर्स आए हैं उन फ़ीचर्स के बारे में। सो, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे फ़ोन की प्राइवेसी को। उसके लिए हमें आना है सेटिंग, आफ्टर that हमें आना है प्राइवेसी के अंदर। देन फ्रेंड्स हमें करना है स्क्रॉल डाउन, आफ्टर that हमें क्लिक करना है ऐप लॉक। ये ऐप लॉक शो हो रहा है, शायद स्क्रीन रिकॉर्डिंग में शो ना हो, जिसे मैं ऐप लॉक अनलॉक कर रहा हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, जैसे मैंने लॉक लगाया ये मेरे पास सारे ऐप शो हो गए हैं जो मेरे फ़ोन्स के अंदर मेन स्क्रीन पे ऑन होते हैं। तो हम इसमें से कोई भी ऐप को सिलेक्ट कर सकते हैं। मीन्स के मैं आपके सामने ये ऐप्स को सिलेक्ट करता हूँ। ये देखें, एम एक्स प्लेयर, ओ एल एक्स को मैंने इस टाइम कर लिया है लॉक। ये ट्वेल्व चीज़ें होंगी हैं जिनको मैंने लॉक किया है। इसे मैं कर दूँगा लॉक, देन मैं क्लिक करूँगा यूज़। देन फ्रेंड्स ये ऐप लॉक के लिए लॉक हो चुकी हैं। तो इसका मैं आपको अब डेमो चेक करवाता हूँ। मैंने ओ एल एक्स को लॉक किया है। सबसे पहले जब तक मैं अपना फिंगरप्रिंट या पासवर्ड नहीं लगाऊंगा तो फ्रेंड्स ये अनलॉक नहीं होगा। ये मैंने फिंगरप्रिंट लगाया तो अनलॉक हो गया है। और ये मेरा ख्याल है कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग जो प्राइवेसी की होती है ये मेरा ख्याल शो नहीं होती। तो एक आइडिया ही बता रहा हूँ कि इस तरह होता है। ठीक है, देन अगेन हम आएंगे सेटिंग्स के अंदर। आफ्टर that हमें आना है प्राइवेसी, देन हमें आना स्क्रॉल डाउन, देन हमारे पास शो हो रहा है किड्स स्पेस। सो फ्रेंड्स ये बहुत ही मज़े की ऐप्स है। ठीक है, ऐप कह रहा हूँ फीचर है, क्योंकि जब भी हम बच्चों को या किसी और थर्ड पर्सन को हम फ़ोन पकड़ाना चाहते हैं तो हम चाहते हैं कि यार ये मेरा डाटा देख ना ले या मेरी कोई चीज़ पर्सनल ना देख ले या फिर फैमिली डाटा या कुछ और इश्यूज़ या कुछ ऑफिस फाइल्स वगैरह। तो हम चाहते हैं कि ये बंदा सिर्फ यही ऐप ऑन कर सके और कोई ना कर सके। बेसिकली ये फ़ीचर तो बच्चों के लिए है, पर हम अपने फ़ीचर के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। फ़ीचर मीन्स के अपने इस्तेमाल के लिए भी इसे यूज़ कर सकते हैं। देन हम ये सेकंड ऑप्शन नज़र आ रहा है, allow apps allowed to be accessed. Then इनमें से हम ऐप को सिलेक्ट कर लेंगे कि इस बंदे के पास सिर्फ यही ऐप्स चलें और कोई ऐप्स ना चलें। मैं फॉर एग्जांपल इसके पास कैलकुलेटर कर लेता हूँ। ठीक है, ये कैरेट रनर गेम पहले ही से ही है, तो कैमरे को भी कर लेता हूँ और डायल पैड को भी और फेसबुक को भी। ठीक है फ्रेंड्स, आफ्टर इंस्टाग्राम ये मैंने कर लिया। देन मैं इसे कर दूँगा इंटर किड स्पेस।
सो आप देख सकते हैं ये मेरा फ़ोन है, ये किस स्पेस में इंटर हो चुका है और ये आपको नीचे ऑप्शन नज़र आ रहा है क्वाइट किड स्पेस। जैसे जैसे मैं क्लिक करूँगा ये मेरा पासवर्ड मांगेगा, जब तक मैं इसके ऊपर पासवर्ड नहीं डाल सकता तो ये बैग नहीं आ सकता। ये आप देख सकते हैं फ़ोन में सिर्फ यही ऐप्स हैं, इसके अलावा कोई ऐप्स वो बंदा यूज़ नहीं कर सकता जिसकी मैंने एक्सेस दी है, सिर्फ वो वही इस्तेमाल कर सकता है जिसकी मैंने एक्सेस दी है। ये किड्स भी स्पेस जो फीचर है बहुत ही मज़े का फीचर है, ठीक है। ये बहुत ही प्राइवेसी वाला फीचर है। मीन्स कि अगर आप चाहते हैं कोई भी इसके अलावा कोई ऐप्स यूज़ ना कर सके तो फ्रेंड्स वो नहीं कर सकता। इससे मैं हम मैं क्वाइट आऊँगा, बाहर निकलना चाहता हूँ तो अब मैं पासवर्ड लगाऊँगा, शायद स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपके पास शो ना हो। तो ये अब मैं बाहर आ गया हूँ, देख सकते हैं आपके पास रैंडम फ़ोन जैसे मेरा पहले था वैसे हमारे पास शो हो गया है, ठीक है फ्रेंड्स। ये भी फीचर बहुत मज़े का है। आफ्टर that तीसरी सेटिंग की तरफ आते हैं। देन अगेन हमें सेटिंग्स में आना है, after that privacy, then scroll down, after that private save. So friends ये भी फीचर बहुत मज़े का है। इसके लिए हमें पासवर्ड डालना पड़ेगा दोबारा से। तो फ्रेंड्स इसका फ़ायदा ये है, इसके अंदर हम photos, audio, audio, documents, others file जो भी हम चाहें प्राइवेट सेव रख सकते हैं। मीन्स मैं फ़ोटोज़ को क्लिक करता हूँ, यहाँ से मैं ऐड कर देता हूँ। सो फ्रेंड्स ये मेरे पास कुछ फ़ोटोज़ शो हो रही हैं, फ़ोटोज़, वीडियोज़ जो मर्ज़ी हम इसमें से हाइड कर सकते हैं। ये देखें, इसको मैंने कर दिया डन। अब ये मेरे पास प्राइवेट सेव शो हो गई हैं। अब ये चीज़ें जो आप देख सकते हैं, ये देखें, ये आठ चीज़ें मैंने सेव की हैं। अब मैं गैलरी में आता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। जैसे ही मैं गैलरी में आऊँगा मेरे पास ये चीज़ें शो नहीं होंगी। ये देखें, जैसे मैंने पासवर्ड लगाया मेरे पास पासवर्ड मांग रहा है ये। अब ये मैं पासवर्ड इसके अंदर एंटर करूँगा, अब वो पिक्चर्स मेरे पास शो नहीं हो रही। ये लास्ट पे पिक्चर्स थी, अब मेरे पास शो नहीं हो रही क्योंकि वो उस प्राइवेसी के सेफ वॉलेट के अंदर सेव हो चुकी हैं। सो फ्रेंड्स ये थी कुछ प्राइवेसी की लिहाज से जो आजकल हर बंदे को चाहिए होती है। तो इससे बाहर निकलते हैं, अगले टॉपिक पे डिस्कस करते हैं, अगले फीचर्स के बारे में। देन अब मैं आपको बताऊं कि हम अपना फ़ोन नंबर जैज़ का कोड मिलाए बगैर यूज़ कर सकते हैं। मीन्स जब हमें अपना नंबर चेक करना है जैज़ का तो हम डायल करते हैं स्टार नाइन्टी नाइन हैश। इससे हम छुटकारा पा सकते हैं। हम दो तरह से और अपना फ़ोन में नंबर देख सकते हैं। फर्स्ट हमें आना है SIM card and mobile data के अंदर। सो फ्रेंड्स ये रहा हमारा फ़ोन नंबर जो फ़ोन के अंदर है, हमारे पास इजीली शो हो रहा है, ठीक है। सेकंड मेथड मैं आपको बताता हूँ। स्क्रॉल डाउन, देन हमें आना है about phone, after that SIM card status. So friends ये रहा मेरा फ़ोन नंबर जो मेरा इस टाइम फ़ोन के अंदर चल रहा है। तो ये दो मेथड हैं। तीसरा मेथड जो है स्टार नाइन्टी नाइन हैश, वो आप सभी को पता है। इसके आप तीन तरीक़ों से अपना फ़ोन में जो सिम चल रही है उसका नंबर इजीली देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आफ्टर that हमें आना है थर्ड ऑप्शन की तरफ आते हैं हम, थर्ड प्राइवेसी के प्राइवेसी कह रहा हूँ, सेटिंग्स की तरफ ही आते हैं। ये भी फीचर बहुत ही मज़े का है। तो अदर वायरलेस कनेक्शन, इस पर हमें इंटर होना है। देन पर्सनल हॉटस्पॉट, सॉरी ये वाला ऑप्शन नहीं है, ये रॉन्ग ऑप्शन है। अदर वायरलेस कनेक्शन इसमें ही आना है। ये तभी ऑप्शन ऑन होगा जब मैं वाईफाई ऑन रखूँगा। देखिए मैं वाईफाई अभी कनेक्ट करता हूँ किसी अपनी वाईफाई के साथ, ये मेरे पास वाईफाई कनेक्ट हो चुका है। देन ये मेरे पास ऑप्शन आएगा वाईफाई थेटरिंग। अब मेरा वाईफाई भी ऑन है, वाईफाई थेटरिंग को जैसे ही मैं ऑन करूँगा मेरा फ़ोन हॉटस्पॉट देना शुरू कर देगा। मीन्स के वाईफाई के ज़रिए मैं दूसरे लोगों को हॉटस्पॉट शेयर कर दिया है। मीन्स के मेरे OPPO F9 के नाम से हॉटस्पॉट शो होनी शुरू हो चुकी है। मीन्स के मेरे पास वाईफाई कनेक्ट है मेरा, उसके ज़रिए मैं आगे फ़ोन्स को हॉटस्पॉट शेयर कर रहा हूँ। ये ओप्पो के अंदर फीचर्स है, सैमसंग में तकरीबन हर कंपनी ने ही दे दिया है सिवाय आईफोन के अलावा। आईफोन में अगर वाईफाई के साथ अगर हम हॉटस्पॉट को ऑन करेंगे देन वाईफाई हमारा बंद हो जाएगा, पर इन एंड्रॉयड फ़ोन्स में हमारा वाईफाई बंद नहीं होता। सो फ्रेंड्स, ये भी फीचर बहुत ही मज़े का है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा वाईफाई थेटरिंग को। तो मैं इसे क्लोज़ कर रहा हूँ क्योंकि मुझे अभी इसकी ज़रूरत ही नहीं। देन अगले फीचर को हम डिस्कस करते हैं फ्रेंड्स। अब मैं आपको बताता हूँ, ये मेरे पास बाट बैटरी स्टेटस शो हो रहा है, ठीक है, बैटरी कह रहा हूँ, बैटरी स्टेटस मेरे पास ये शो हो रहा है 85%। सो फ्रेंड्स, इसे देखने के दो तरीके हैं। एक नॉर्मल तरीका तो ये है नोटिफिकेशन स्टेटस बार के अंदर आके बैटरी परसेंटेज, इसे मैंने क्लिक किया तो ये अब मेरे पास बैटरी परसेंटेज गायब हो गया। जैसे इसे मैं क्लिक करूँगा तो फ्रेंड्स ये हमारे पास शो हो जाएगा। सो सेकंड मेथड मैं आपको जो बताना चाहता हूँ उसके लिए हमें आना है बैटरी के अंदर। आफ्टर डैट हमें स्क्रॉल डाउन करना है बैटरी के अंदर आने के बाद। सो फ्रेंड्स, लास्ट में हमें शो हो रहा है show battery percentage on status bar. So friends, ये दूसरा मेथड है, इसकी मदद से भी हम बैटरी परसेंटेज शो कर सकते हैं अपने स्टेटस बार के ऊपर। ये देखें, आप देख सकते हैं ये मैंने अब डिसेबल कर दिया, ये बैटरी परसेंटेज शो नहीं हो रहा। जैसे ही मैं इनेबल करूँगा अब बैटरी परसेंटेज शो हो गया है। सो बैक आते हैं, अब हमें आना है कन्वेंस टूल्स के अंदर। After that navigation buttons. So navigation buttons के बारे में ऑलमोस्ट सभी को पता होगा। ये वर्चुअल बटन्स को हम क्लिक करूँगा, मीन्स बैक बटन ये लेफ़्ट साइड पे, हम इसे राइट साइड पे भी एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये मेरे पास राइट साइड पे आ गया है। और इसके अलावा swipe gestures from both sides, तकरीबन जब से ये फीचर आया गेस्चर का, बहुत सारे लोग यही फीचर यूज़ करते हैं। मीन्स के साइडों से हम बैक या स्वाइप अप कर लेते हैं और जब इसे हम बैक करना हो इसे हम बैक करेंगे।
आफ्टर डैट ये फीचर आपने देखा है, बहुत ही मज़े का है, जो मैंने कभी यूज़ भी किया है। दोबारा हम कन्वेंस टूल्स पे आएंगे। आफ्टर डैट असिस्टिव बॉल, ठीक है, इसे मैं करूँगा इनेबल। सो फ्रेंड्स, एक बॉल सा मेरे पास शो हो जाएगा, ये जैसे मैं सर्कल में शेक कर रहा हूँ, ठीक है। इस बॉल का फ़ायदा ये है, ये सबसे पहले आई थिंक आईफोन के अंदर आया था असिस्टिव टच के नेम से, तो इसका भी बहुत बेनिफिट है और ये तकरीबन हर एक हर कंपनीज ने दे दिया है ये असिस्टिव टच। इसका फ़ायदा जब मैं इसे सिंगल टैप करूँगा बॉल को, ये बैक चला जाएगा। इसे हम अपनी मर्ज़ी से कस्टमाइज़ कर सकते हैं इस असिस्टिव बॉल को। ये देखें, टैप पे क्लिक करेंगे बैक आ जाएगा, डबल टैप पे क्लिक करेंगे कोई भी ऑप्शन हम सेलेक्ट कर सकते हैं। मीन मैं डबल टैप पे स्क्रीनशॉट का ऑप्शन, मैं अब ये बॉल को दो दफ़ा क्लिक किया है, ये देखें आपके सामने उसने स्क्रीनशॉट ले लिया। अब मैं ये लॉन्ग सी स्क्रीनशॉट लेना है, ये लॉन्ग स्क्रीनशॉट मेरे पास टर्न हो गया। इसके बारे में आप आगे हम डिस्कस करते हैं। अब मैं बैक आता हूँ तो असिस्टिव बॉल भी क्लियर हो गया। देन स्मार्ट स्लाइडर बार, ठीक है, ये स्मार्ट स्लाइडर बार हमारे पास शो हो रही है। ये भी एक तरह की हर कंपनी ने आलमोस्ट प्रोवाइड कर दी। वीवो के अंदर भी ये ऑप्शन है, सैमसंग के अंदर भी। ये देखें हमारे पास शो हो रही है स्मार्ट स्लाइड बार। इसमें हम जो एमरजेंसी ऐप्स हम यूज़ कर सकते हैं, मीन्स मैंने यूट्यूब चलाना है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग चलानी है, स्क्रीनशॉट, हम एमरजेंसी एट अ टाइम मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ। ये स्मार्ट स्लाइड बार इसलिए होती है। तो अगले फीचर की तरफ चलते हैं, गेस्चर्स एंड मोशंस के अंदर। सो फ्रेंड, ये फीचर है मज़े के, raise to wake. So friend, raise to wake का फ़ायदा ये है, जैसे ही हमारा फ़ोन ऑफ होगा, जैसे हम फ़ोन को पकड़ के ऊपर करेंगे तो हमारी स्क्रीन खुद ब खुद ऑन हो जाएगी, ठीक है। Auto call pick pickup calls, auto air pickup calls, ठीक है। इसे मैं ऑन करूँगा तो इसका फ़ायदा ये, जैसे ही मुझे कॉल आएगी मैं अपने कान के साथ फ़ोन को लगाऊंगा, कॉल खुद ब खुद पिक हो जाएगी। Auto switch to air receiver, ठीक है। इसका फ़ायदा ये है कि जैसे ही हमें कॉल आएगी तो हमारा फ़ोन ऑटोमेटिकली लाउड स्पीकर पे चला जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये गेस्चर जो अमूमन हमें पाए जाते हैं, ये जो गेस्चर हैं ये ओप्पो के अंदर हैं और ये आलमोस्ट वीवो ने भी दे दी हैं और सैमसंग ने भी हमें प्रोवाइड कर दी हैं। तो अब मैं बैक आऊँगा कन्वेंस टूल में से। आफ्टर डैट अब हमें आना है एडिशनल सेटिंग्स के अंदर। देन हमारे पास अभी ये स्क्रीनशॉट ऑप्शन आ गया है। सॉरी, ये कीबोर्ड पे आ गया हूँ, मैंने आना है स्क्रीनशॉट ऑप्शन। सो फ्रेंड, इसमें हमें बताया है तीन तरह से हम स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फर्स्ट ये थ्री फिंगर से, और सेकंड ऑप्शन वॉल्यूम डाउन बटन और प्लस पावर बटन, इनको जब मैं सेम टाइम पे दबाऊंगा तो हम इससे फीचर से भी फिंगर फिंगरप्रिंट कह रहा हूँ, सॉरी, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिंग volume down plus power button से हम किसी भी कंपनी से का फ़ोन हो हमारे पास हम स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, सिवाय आईफोन के अंदर। आईफोन का में भी चेंज हो, शायद ये सेम प्रोसीजर हो, मैंने ज़हन में नहीं है मेरे, I think same ही हो, पर कोई भी कंपनी है इसका हम volume down plus power button, ये मैं अब दबा रहा हूँ, ये देखें इजीली हम स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इस मेथड से। तीसरा ओप्पो ने और वीवो, I think ये ओप्पो के अंदर ये थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट, ठीक है, इजीली हम थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट ले रहे हैं। और इसका एक ये भी फीचर्स है, ये देखें इसको जैसे ये स्क्रीनशॉट ले लिया, इसे मैं दबाऊंगा, ठीक है फ्रेंड्स, जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा ये हमारे पास लॉन्ग स्क्रीनशॉट शो हो चुका है। ये देखें पूरा स्क्रीनशॉट हमारे पास शो हो चुका है, जितना मर्जी लॉन्ग चाहे हम स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मीन्स के किसी वेबसाइट पर गए हैं उसका हम पूरा स्क्रीनशॉट लॉन्ग लेना चाह रहे हैं तो हम इस हेल्प से स्क्रीनशॉट लॉन्ग ले सकते हैं। तो अब हम बैक आएंगे, स्क्रीनशॉट का भी मैंने आपको बता दिया है। फर्स्ट वो वाला मेथड, सेकंड फर्स्ट वाला मेथड थ्री फिंगर्स वाला, सेकंड वाला volume down plus power button, और थर्ड ये स्लाइड बार पे मैंने ये एडजस्ट किया हुआ है स्क्रीनशॉट, ठीक है। ये तीन मेथड से हम स्क्रीनशॉट इजीली ले सकते हैं। और चौथा आलमोस्ट ये वाला, इधर अब शो नहीं हो रहा है मेरे पास, इधर भी मैं एडजस्ट कर सकता हूँ, ठीक है, इन सेटिंग्स में अभी मेरे पास शो नहीं हो रहा है। तो अब हम आ जाते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर, ठीक है फ्रेंड्स। स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर वीडियो हमें वीडियो जो क्वालिटी है इस टाइम मेरे पास शो नहीं हो रही क्योंकि मैं इस टाइम स्क्रीन रिकॉर्डिंग ही कर रहा हूँ। तो वीडियो हमें जितनी हमारे फ़ोन की स्पेसिफिकेशन है उस लिहाज से हमें बेस्ट क्वालिटी देनी चाहिए ताकि जो हमारे सब्सक्राइबर हैं, जो वीडियो वॉच कर रहे हैं, उनको काफ़ी मज़ा आए वीडियो देखने में। और ये फ्रंट कैमरा है, फ्रंट कैमरा जैसे ऑप्शन इनेबल करेंगे इसका फीचर ये रहेगा कि एक सर्कल में हमारे पिक्चर्स फ्रंट कैमरा भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग के यूज़ तौर पे यूज़ होगा। मीन्स के मैं फ्रंट कैमरा मुझे दिखाएगा कि मैं ऐसे बोल रहा हूँ, ऐसे स्क्रीन रिकॉर्डिंग बैक पे कर रहा हूँ। तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी आप इधर से भी ऑन कर सकते हैं फीचर, और ये भी रहा ये फीचर, यहाँ से भी हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये हमें वीडियो कॉल ब्यूटिफिकेशन इसे भी ऑन कर सकते हैं। मीन्स के जब हम कॉल वगैरह करते हैं तो हमारी ब्यूटी वगैरह इंक्रीज़ हो जाती है इस फीचर को ऑन करने से। आफ्टर that हमें आना है बैकअप एंड रीसेट पे। जैसे backup and reset, backup and reset का फ़ायदा ये है कि हमें साल के अंदर एक या दो दफ़ा फ़ोन रीसेट करना चाहिए। मीन्स हम कोई भी फाइल्स को डाउनलोड करते हैं तो उसका क्रैक फाइल या कोई इसके जो वायरस वगैरह फ़ोन के अंदर रह जाता है और उसकी वजह से हमारे फ़ोन की रैम और स्पीड वगैरह स्लो हो होती है। तो हमें साल के अंदर दो दफ़ा लाजमी कर लेना चाहिए। तो इसके लिए रीसेट का मैं आपको तरीका बताता हूँ। Erase all factory, erase all data factory reset, ये इस ऑप्शन का हमें करना है क्लिक।
आफ्टर that हमें करना है click erase all data. Phone में जितना भी डाटा होगा फ्रेंड्स सब कुछ डिलीट हो जाएगा इस हेल्प से, ठीक है। इसके बाद हम रीसेट करने के बाद फिर हमें कुछ सेटिंग्स करनी पड़ती हैं। मीन्स शुरू से जैसे हमने नया फ़ोन लिया है वैसे ही वर्क करता है, वैसे स्पीड देता है जैसे हमने न्यू लिया था। तो ये हमें साल के अंदर दो दो, दो या तीन दफ़ा हमें कर लेना चाहिए ताकि जो इसमें बग्स हैं या कोई भी एरर वगैरह है वो रिमूव हो जाएँ, ठीक है फ्रेंड्स। अब हमें आना है ऐप क्लोनर के अंदर। ये वाला फीचर बहुत मज़े का है। सो फ्रेंड्स, ऐप क्लोनर का फ़ायदा हमारे पास ये है कि हम एट अ टाइम ये चार सोशल मीडिया में नज़र आ रहे हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, ठीक है। हम एक ही फ़ोन में दो नंबर की व्हाट्सएप यूज़ कर सकते हैं और I think तीन भी कर सकते हैं, और वो तीसरी जी बी व्हाट्सएप, जी बी नहीं बिज़नेस व्हाट्सएप, एक ये होगी और एक ये क्लोन ऐप और एक हम बिज़नेस ऐप। मीन्स कि एक फ़ोन में हम तीन तीन WhatsApp at a time use कर सकते हैं। ये मैंने व्हाट्सएप क्लोन ऑन किया है। अब मैं बैक पे आपको दिखाता हूँ। ये देखें मेरे पास अब दो व्हाट्सएप शो हो रही हैं, एक क्लोन व्हाट्सएप आ रही है, एक दूसरी व्हाट्सएप आ रही है। इस क्लोन का फ़ायदा ये है एट अ टाइम हम दो चीज़ें, दो ऐप्स सेम टाइम पे यूज़ कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरे फ़ीचर्स अच्छे लगे होंगे। अगर इसके अलावा सेपरेट फ़ीचर्स आपको मेरे पास मेरे आपको पता है तो then comment में ज़रूर बताइए। और लास्ट में आपको एक और फ़ीचर बहुत ही मज़े का बताने वाला हूँ, लास्ट फीचर है। इसके बाद हम फीचर अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे, या फिर आप कमेंटों में मुझे बताएं इसके अलावा कोई फ़ीचर, तो हम इंशाल्लाह उसके ऊपर ज़रूर वीडियो बनाएंगे। ये लास्ट फीचर है डार्क मोड। सो फ्रेंड, ये फीचर बहुत ही मज़े का है। जो लोग, जिन लोगों को ब्लैक कलर फेवरेट है ये चेक कर सकते हैं आप। ये पासवर्ड जब से हमने ये चेक करेंगे आप, जो भी हम चीज़ ऑन करेंगे वो ब्लैक थीम में ऑन हो जाएगी। तो ये भी फीचर बहुत ही मज़े का है, ब्लैक मोड, डार्क मोड, जैसे मर्ज़ी आप इसे कह लें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। Thanks for watching my video.